देख सकते हैं किस तरह से अफरोज और सारस की दोस्ती है। अफरोज वहां साइकिल लेके जा रहे हैं, देख सकते हैं किस तरह से यह सारस उड़ रहा है और सुल्तानपुर जिले ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश में चर्चा का केंद्र बना हुआ है। चाचा, तो आरिफ और सारस की दोस्ती टूटने के बाद आपको क्या डर लगता है? डर लगता है कुछ?
नहीं, डर तो अल्लाह के सिवा किसी से डर नहीं लगता। आपके चैनल के माध्यम से बता दूं, मैं अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। सुना हूँ कि आरिफ भाई का सारस चला गया तो बहुत तकलीफ़ हुई, क्योंकि बताते ना सारस जिससे मोहब्बत करता है तो दिल से मोहब्बत करता है, और जब से वो चला गया तो बहुत मुझे तकलीफ़ हुई। मैं भी डरता हूँ कि आप लोग तो बहुत दूर से आए, इसलिए आपका इंटरव्यू काफ़ी लोग मुझे फ़ोन करते हैं, मैं नहीं देता। इससे पहले मेरे पास एक सारस था, इससे पहले सारस था, वो बहुत ही चार पांच गांव में बहुत ही फेमस था।
अच्छा,
कहीं भी जाता था वो वापस चला आता था।
हम्म। अच्छा, पूरे गांव में टहलता था,
पूरे पूरे गांव नहीं, पूरे गांव दो चार गांव में भी जाता था, दो चार गांव में ऐसा।
दो चार गांव में टहलता था, ऐसा सारस था। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. इस वक्त मेरी मौजूदगी सुल्तानपुर जिले में है। अमेठी के आरिफ और सारस की दोस्ती आपने देखी होगी, खूब तेजी से सोशल मीडिया पर ट्रेंड किया और अखिलेश यादव पूर्व मुख्यमंत्री पहुंचे और उसके बाद क्या-क्या हुआ सबने देखा। लेकिन अब सुल्तानपुर जिले में अफरोज और सारस की दोस्ती खूब तेजी से वायरल हो रही है। आप देख सकते हैं एक छोटा सा सारस है जिसे हम सारस का छोटा बच्चा भी कह सकते हैं और इसको देख सकते हैं अफरोज किस तरह से बड़े चाव से खिला रहे हैं। और आरिफ के सारस जितना ये सारस बड़ा नहीं है, लेकिन प्यार उतना ही करता है अफरोज को। सारी कहानी हम जानेंगे, सा इस कहानी की पड़ताल करेंगे कि आखिर इस सारस को अफरोज जी कहाँ पाए थे और कैसे इनसे प्यार हुआ, कैसे दोस्ती हुई, क्या कुछ खिलाते हैं, सारे मुद्दे पर हम बात करेंगे। सबसे पहले अफरोज जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी बहुत बहुत धन्यवाद जी। मेरा नाम है अफरोज़ और सुल्तानपुर का रहने वाला हूँ और इसकी उम्र लमसम साढ़े छः महीने है। एक महीने जी, साढ़े छः महीने, एक महीने के छोटा ही था तब से हमारे बीच में है और बहुत अच्छे से रह रहा है।
साढ़े छः महीने है। हाँ।
अब खान पीन और बहुत ही अच्छे तरीके से कर रहा है। सारे घर वालों के बीच में किसी को ना काटता है ना किसी को कुछ बोलता है, किसी को नहीं।
हम्म, हम्म। अच्छा, काटता उठता नहीं।
आप भी आएंगे किसी को कुछ नहीं, नुकसान नहीं पहुंचाता।
आरिफ के सारस की वीडियो आपने देखी देखी होगी अगर, तो उसमें जो लड़कियां जब उसके पास जाती तो दौड़ा लेता है, ऐसा कुछ नहीं इसके?
नहीं, इसमें बस वही छोटा सा बच्चा अगर पाँच साल से छोटा है, इससे अगर छोटा रहेगा तो उसको करता अटैक जाता है, बाकी और कोई भी रहेगा किसी को नहीं, कोई नुकसान नहीं पहुंचाता।
हाँ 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 हाँ। अफरोज जिसको आप कहाँ पे पाए थे?
जी जी, हमारे भैया थे, वही गए थे चांदा, उनके एक मित्र थे कानवा, तो वही मछली पालन था, तो वहीं काफ़ी छोटे उम्र में ना वहीं पे ही अकेले भटक रहा था, ना ये चल पा रहा था, ना ये मतलब गिर गिर जा रहा था। सब सोचे बत्तख का बच्चा है, कोई इसको पता ही नहीं था सारस का बच्चा है, सब बत्तख के बच्चे ये समझ के इसको लेके आए।
हम्म हम्म हम्म।
तो तब से हम हमारे बीच में और देखते देखते ये साढ़े छः महीने हो गया और बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
आप साढ़े छः महीने पहले इसको पाए थे,
जी जी जी, पाँच साढ़े पाँच महीने पहले मुझे मिला था, तब से हमारे बीच में। और आटा और आलू बहुत ही खाता है। और रही बात तो बाहर की कोई भी चीज़, कीड़े मकोड़े जो मिलते हैं खाते हैं, बाकी जैसे मतलब मछली उछली अभी कुछ नहीं, मछली नहीं खाता अभी, सिर्फ ये आटा और आलू बहुत ज़्यादा खाता है।
आपसे दोस्ती कैसे रखता है? अभी कुछ देख सकते हैं एक्टिविटी इसकी?
जी, एक्टिविटी यही है कि रमज़ान चल रहा है, अभी हम आपको बाहर दिखाते हैं कि अगर जहाँ भी हम बाहर जाएंगे तो ये मेरे पीछे जाएगा।
हाँ हाँ हाँ।
तो जैसे जैसे उड़ने की कोशिश कर रहा है, अब हो सकता है अभी एक महीने बाद ये उड़ उड़ना भी शुरू कर देगा। अभी बहुत तेज़ी से ट्राई कर रहा है उड़ने की।
अभी ये उड़ने की कोशिश कर रहा है। अभी चलेंगे आप थोड़ा सा, चलिए देखिए क्या किस तरह की एक्टिविटी करता है।
जी जी
आप भागेंगे, भागेगा अभी?
नहीं नहीं, ये ऐसी भागेगा नहीं, क्योंकि इसको जब भूख लगती है तो ज़्यादा परेशान करता है।
हाँ
बाकी अगर साइकिल से या गाड़ी से मैं जाऊंगा तब, क्योंकि ये जानता है ये हाथे के अंदर रहता है, क्योंकि बाहर जंगली जानवर और कुत्ते भी ज़्यादा अभी अटैक करता है, ये कुत्ते से बहुत डरता है, कुत्ता देखता है तो भागता है, इसीलिए तो अभी बाहर ज़्यादा नहीं जाता।
हाँ हाँ।
जब कोई ना कोई घर पे रहता तभी ये जाता है।
जिसे राजकीय पक्षी है, आपने देखा होगा कि जो आरिफ का सारस था उसको वन विभाग आता है लेकर चला जाता है। उसकी एक अनोखी दोस्ती की मिसाल दे रहे थे लोग। लेकिन आपको क्या लगता है कि जो सारस सारस था आरिफ का, वन विभाग लेके चला गया, पहले तो पक्षी विहार वहाँ पे रायबरेली में रखा, फिर अब तो कानपुर शिफ्ट कर दिया गया। आपको क्या लगता है, लोग कह रहे हैं कि जो दोस्ती तोड़ दी गई है, आप क्या सोचते हैं इस पर, थोड़ा बताएंगे?
जी, बताना तो यही चाहता हूँ, जब से सुना हूँ कि आरिफ भाई का सारस चला गया तो बहुत तकलीफ़ हुई, क्योंकि बताते ना सारस जिससे मोहब्बत करता है तो दिल से मोहब्बत करता है, और जब से वो चला गया तो बहुत मुझे तकलीफ़ हुई। मैं भी डरता हूँ कि आप लोग तो बहुत दूर से आए, इसलिए आपका इंटरव्यू काफ़ी लोग मुझे फ़ोन करते हैं, मैं नहीं देता। और रही बात वन विभाग का कुछ नियम है, कानून है, वो अपने हिसाब से कर रहे हैं। और रही बात ये पक्की ज़मीन या पत्थर पे ज़्यादा नहीं रहना चाहिए, इसको काफ़ी नुकसान करता है। और रही बात आरिफ भाई कभी उसको बांध कर रखे नहीं, उसको हमारी जो रिक्वेस्ट थी वन विभाग से कि भाई उसको सारा उनको वापस पहुंचा दिया जाए, क्योंकि उसकी मोहब्बत बहुत ही मिसाल थी, बहुत ही अच्छी थी।
हम्म हम्म। आप आपने जब आरिफ की कहानी सुनी होगी, उनके पास भी करीब एक साल पहले से सारस था, जब सोशल मीडिया पर वायरल हुआ तो क्या आप भी इंस्टाग्राम वगैरह पे कुछ इस तरह की पोस्ट पोस्ट डाली थी?
जी, हम बता दें आपके चैनल के माध्यम से, इससे पहले मेरे पास एक सारस था, इससे पहले सारस था, वो बहुत ही चार पांच गांव में बहुत ही फेमस था, कहीं भी जाता था वो वापस चला आता था।
अच्छा। हम्म। अच्छा, पूरे गांव में टहलता था?
पूरे पूरे गांव नहीं, पूरे गांव दो चार गांव में भी जाता था, दो चार गांव में ऐसा था, था कि ऐसे ऐसे दो चार गांव में पाँच छः किलोमीटर रेंज में जाता था, तो हम फ़ोन आता था कि आपका सारस आया, तो मैं बोलता भाई वो रहेगा, वो शाम को आ जाएगा, फिर ऑटोमेटिक आ जाएगा।
दो चार गांव में टहलता था, ऐसा सारस था। हम्म।
इस बीच हमारे बीच में नहीं है, नहीं तो वो सारस बहुत ही बड़ा था, उससे आरिफ भाई के सारस से भी बड़ा था, बहुत ज़्यादा था, दो साल पहले की बात है वो।
तो अभी आप इंस्टाग्राम वगैरह पे डालते हैं कि नहीं? अपने नहीं
नहीं नहीं, इंस्टाग्राम पे नहीं, कभी कभी फेसबुक पे रील पे डाल देते हैं बस।
हाँ हाँ।
बाकी रही बात, कोई सोशल मीडिया का ज़रिया नहीं है। काफ़ी रिक्वेस्ट करने के बाद बहुत लोगों ने कहा कि अपना चैनल बना लो, तो मैंने अपना चैनल बनाया हुआ है, जो इसे छोटा छोटा शॉर्ट वीडियो डालता हूँ बस उस पर।
हाँ हाँ। आरिफ की दोस्ती, आरिफ और सारस की दोस्ती टूटने के बाद आपको क्या डर लगता है? डर लगता है कुछ?
नहीं, डर तो अल्लाह के सिवा किसी से डर नहीं लगता। आपके चैनल के माध्यम से बता दूं, मैं अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। और रही बात डर नहीं, नियम कानून का एक वो होता है कि भाई संविधान में जो नियम और जो कानून लिखा हुआ है उससे डर लगता है कि आप उस कानून का पालन करिए, उसी हिसाब से आप पंछी और जानवर से मोहब्बत करिए। रही बात पालना, पालने तो तोता भी पालते हैं आदमी, खरगोश पालता है, मोर पालता है, हर जानवर हर पक्षी पालता है, मगर ये मिसाल होती है कि सारस जिससे प्यार करता है तो दिल से प्यार करता है।
घर में और किससे किससे प्यार करता है?
जी, मेरे पापा से बहुत ज़्यादा, मेरी माता जी से, सबके घर में कोई भी आता है, मेरे भैया के जाता है तो भी सबके साथ खेलने खेलता है। शाम को अभी शाम होगी या सुबह होगी तो निकलता है बाहर, तो सबके साथ एंजॉय करता है।
अब तो लोग सुल्तानपुर के लोग भी आपको जानने लगे होंगे सारस की वजह से।
जी, सारस की वजह से वैसे पहले जानते हैं क्योंकि हम लोग का नाम अफरोज़ नेपाली प्लस है, नेपाली एक ब्रांड है।
क्या, क्या नेपाल से आप लोग हैं क्या?
नहीं नहीं, नेपाल से नहीं, जैसे पहले माता जी होती थी कि पहले लड़के गोरे होते तो तो काले होते, कल्लू होता था। वैसे मेरे पापा थोड़े गोरे थे, सो उनको नेपाली नेपाली कहने लगे, इसलिए नेपाली ब्रांड चलने लगा।
हाँ, हाँ, अच्छा।
बस उसी मामला था, उसी से हम लोग का नेपाली सीमेंट, नेपाली फर्नीचर, हर बिजनेस नेपाली करके आदमी है।
अभी अभी खिलाइएगा, देखेंगे कैसे खाता है।
देखिए वही चीज़ है ना। हाँ जी जी, लो सिटी।
देखिए किस तरह से एक्सक्लूसिव तस्वीरें देखिए, सारस किस तरह से अफरोज से दोस्ती करता है। अभी अफरोज इसको आटा खिला रहे हैं और यह आटा बड़े चाव से खा रहा होगा। अच्छा, इसकी लंबाई कितनी होगी अफरोज जी?
अभी इसकी लंबाई अगर खड़ा होता है तो पाँच फीट होती है।
पाँच फीट होती है।
जी जी जी।
और भी कुछ लोग हैं, हम उनसे भी बातचीत करेंगे। आप यहीं के यहीं रहते हैं?
हाँ।
हाँ, क्या नाम हुआ?
मेरा नाम सतीश है।
सतीश है।
जी।
आ, क्या कहना चाहेंगे, कैसे रहता है सारस?
बहुत अच्छी तरीके से रहता है भैया लोग से प्यार करता रहता है हमेशा।
हाँ हाँ, आपसे भी प्यार करता है?
जी।
हाँ।
और सब बढ़िया एकदम लगता है।
हम्म, अभी चलेंगे क्या थोड़ा सा साइकिल से?
जी।
आप बाहर निकालेंगे ज़्यादा अच्छा पड़ेगा आपको।
चलिए ना बाहर थोड़ा सा,
तो पहले बना लीजिए, फिर इकट्ठे बाहर करेंगे, नहीं मज़ा नहीं।
एक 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 राउंड मार देते हैं ना बाहर थोड़ा सा। देख सकते हैं किस तरह से अफरोज और सारस की दोस्ती है। अफरोज वहां साइकिल लेके जा रहे हैं, देख सकते हैं किस तरह से यह सारस उड़ रहा है और सुल्तानपुर जिले ही नहीं बल्कि पूरे प्रदेश में चर्चा का केंद्र बना हुआ है। चाचा, आ, ये आपको पहचानता है सारस?
पहचानता क्या?
क्या क्या खिलाते हैं आप इसको?
ये भैया पकाई हुई आलू मसालेदार ज़्यादा पसंद करता है और या तो आटा वही।
हाँ, आटा खिलाते हैं।
और कुछ नहीं खाएगा।
घर के परिवार के सदस्यों में घुल मिल के रहता है।
बाकी हाँ हाँ चाहे जो अगर भूखा है तो चूँ चूँ करेगा अपना, हर आदमी खिला देता है, जब पेट भर जाएगा हट जाएगा वहाँ से।
हाँ, अमे अमेठी के जो सारस था वो भी काफी वायरल हुआ था, पता है उसके बारे में क्या कुछ हुआ कहानी?
हम्म। बहुत कुछ पता, हम तो देखते नहीं मोबाइल वगैरह उतना चलाते नहीं, मगर सुनते हैं।
हाँ, देख सकते हैं अभी मिट्टी जैसा कुछ खा रहा है क्या अफरोज भाई?
नहीं, खोदता रहता है, कीड़े हेरता रहता है, कीड़ा हेरता है।
हाँ, कीड़ा खोजता है।
हाँ, नाली वाले में चला जाए तो वही खोद खोद सब फेंक देते, उसके बाद वही जैसे रेवा वगैरह होता है उसको खा लेता है।
हम्म हम्म। अच्छा, जो कीड़े मकोड़े होते वही खा लेता है।
हम्म।
तो देख सकते हैं किस तरह से सुल्तानपुर जिले का यह सारस तेजी से वायरल हो रहा है। कहा जा रहा है कि जिस तरह से आरिफ और सारस का दोस्ती अमेठी में था, उसी तरह से सुल्तानपुर जिले में अफरोज और सारस की दोस्ती इस समय चर्चा का विषय बनी हुई है। आप इस पर क्या सोचते हैं, आप हमें लाइक कमेंट और शेयर करके जरूर बताइएगा।